आप अपनी रैलियों में अक्सर बात करते हैं और कहते हैं, आरोप लगाते हैं कि विपक्ष जो है वो इस देश को शरिया के हिसाब से चलाना चाहता है,
ये हमारी बात नहीं है, उन्होंने ही कहा है, अपने घोषणा पत्र में कहा है कि हम पर्सनल लॉज को इंट्रोड्यूस करेंगे। तो पर्सनल लॉ कौन सा है भाई? एक ही है, मुस्लिम पर्सनल लॉ।
लेकिन कांग्रेस से मैंने सवाल पूछा, उन्होंने बोला मिस रिप्रेजेंट कर रही है भारतीय जनता पार्टी हमारे घोषणा पत्र को।
नहीं तो वो पर्सनल लॉज के क्या कहना चाहते हैं, उसकी स्पष्टता करे देश की जनता के सामने कि हम मुस्लिम पर्सनल लॉ की बात नहीं कर रहे हैं, उनको कर देनी चाहिए स्पष्टता।
लेकिन फिर आप भी तो अपना वोट बैंक साध रहे हैं इससे।
नहीं, वोट बैंक कहां से सधेगा हमारा? मुस्लिम वोट बैंक वो साधने का प्रयास करें, हम तो ऐसा ऐसा नहीं है भाई, उनके घोषणा पत्र में जो चीज है इसको हम जनता के सामने रख रहे हैं।
आप दूसरा मेरा सवाल है, आप दूसरा बंगाल में आ, ममता दीदी आ, के गढ़ को इस बार आप बहुत बड़े तरीके से चैलेंज कर रहे हैं। कई ओपिनियन पोल्स ने तो बताया कि बीजेपी का नंबर पिछली बारी से बढ़ सकता है, लेकिन क्या आपको लगता है संदेश खली एक बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा बंगाल के इलेक्शन का?
देखिए, संदेश संदेश खाली चुनावी मुद्दा नहीं है।
जी।
एक महिला मुख्यमंत्री के नाक के नीचे सालों तक धर्म के आधार पर महिलाओं का शोषण होता रहे और महिला मुख्यमंत्री इसलिए कुछ न करे कि शोषण करने वाले इनके कार्यकर्ता हैं, इनकी वोट बैंक का हिस्सा है। इससे ज्यादा शर्मनाक बात कोई हो ही नहीं सकती। ये इलेक्शन का मुद्दा नहीं है, ये देश की सुचिता का मुद्दा है। शासन किस तरह से चलना चाहिए, आपकी वोट बैंक को एड्रेस करने के लिए महिलाओं का आप शोषण करने दोगे? हम निश्चित रूप से इस मुद्दे को इलेक्शन के समय में भी और इलेक्शन के बाद भी बंगाल की जनता के बीच में ले जाएंगे।
अक्सर आप बंगाल में अपनी रैलियों में आ, ममता बनर्जी का जो नारा है मां माटी मानुष, उसको आप बदलते हैं और कहते हैं कि अब मुल्ला, मदरसा और माफिया की खातिरदारी हो रही है, क्यों?
एक बंगाल के युवा ने मुझे ये भेजा था, मेरे पास व्हाट्सएप मैंने सेव कर कर रखा है, तो ये तो जनता की फीलिंग है।
जी। जी। क्या आपको लगता है कि सीए के नाम पर, क्योंकि आप देश की गृह मंत्री भी हैं, सीए के नाम पर इस देश के एक बड़े तबके को, अल्पसंख्यकों को डराया जा रहा है? बंगाल में कहा जा रहा है कि अमित शाह अगर जीत गया, यानी बंगाल में अगर भारतीय जनता पार्टी जीत गई तो सीए लागू होगा और चुन चुन के निकाला जाएगा।
सीए वैसे भी लागू होगा और सीए किसी को निकालने का कानून है ही नहीं। सीए भारत सरकार का कानून है, देश की संसद ने पारित किया है और पूरे देश में वो अप्लाई हो रहा है।
एक मुद्दा जो कि भारतीय जनता पार्टी वहां पर उठा रही है वो है कि ओडिशा में ऑफिसर वर्सेस पॉलिटिशियन को मुद्दा बना रही है। क्या आपको ऑफिसर से समस्या है?
मुझे कोई समस्या नहीं है।
उड़िया जनता के अंदर ये समस्या है कि उड़ीसा पर तमिलनाडु से आए हुए ऑफिसर कैसे शासन कर सकते हैं, एज अ अफसर नहीं, as a politician, as a मुख्यमंत्री।
जी।
और वहाँ पर जनता में उड़िया प्राइड का मुद्दा बना हुआ है। अब उड़ीसा की जनता ने तय करना है।
जी आ, मैं आ, कश्मीर की बात करते देता हूँ। कश्मीर में भारतीय नरेंद्र मोदी की सरकार ने बहुत काम किया है और इस बार बम्पर वोटिंग भी हुई है। इसको आप किस ढंग से देखते हैं? क्या ये वर्ल्ड को अराउंड द ग्लोब भी एक बड़ा स्ट्रांग मैसेज है भारत की तरफ से?
निश्चित रूप से है। देखिए, जो लोग आजादी की बात करते थे, जो लोग अलग संविधान की मांग करते थे, वो लोग वो लोग आज भारतीय संविधान के तहत जो चुनाव हो रहा है उसका हिस्सा बने हैं और स्वागत योग्य है।
जी।
और घाटी की जनता ने भी बढ़ चढ़कर वोटिंग की है, सारे रिकॉर्ड टूटे हैं। पिछले कई सालों के 33 सालों में सबसे ज्यादा वोटिंग अब हुई है। तो मैं मानता हूं ये बहुत अच्छी बात है, कश्मीर के लिए भी अच्छी है, देश के लिए भी अच्छी
जी बार बार आप एक मुद्दा उठाते हैं अपनी रैली में पीओके का। पीओके को आप कहते हैं ये भारत का हिस्सा है, क्या आप इसको पॉलिटिकल इशू बनाना चाहते हैं? 2024 के चुनाव का बना दिया है आपने?
है। अरे पॉलिटिकल इश्यू नहीं है। आप क्या मानते हो पीओके भारत का हिस्सा नहीं है?
भारत का ही है
वही ये भारत की संसद का प्रस्ताव है कि पाक ऑक्यूपाई कश्मीर भारत का हिस्सा है। इसमें पॉलिटिकल क्या है? कुछ पॉलिटिकल नहीं है, ये हमारा देश का स्टैंड है। आप भी तो कह रहे हो,
पीओके भारत का हिस्सा है क्योंकि
तो वही तो मैं कह रहा हूं।
लेकिन चुनावी रैली में इसका जिक्र करना,
तो इसमें क्या है? सत्य चुनावी रैली में नहीं बोला जाता क्या? असत्य ही बोला जाता है।
कांग्रेस कहती है कि देखिए फिर पाकिस्तान की बात बीच में ले आते हैं।
ये पाकिस्तान की बात नहीं है, पाक ऑक्यूपाई कश्मीर की बात है, कश्मीर की बात है।
हरियाणा को लेकर आपकी रीडिंग क्या है? क्या आपको लगता है वहाँ पर कोई जाटों का बड़ा विषय है?
हरियाणा में हम हमारी पोजीशन है वो संभाल कर रखेंगे, इसमें मैं कोई बड़ा डिटोरिएशन नहीं देख रहा।
जी, मेरे आखिरी दो सवाल हैं। धारा 370 हटाना एक ऐतिहासिक फैसला था। बतौर गृह मंत्री जब आप अपनी पूरी कार्यकाल को देखते हैं बीते पाँच साल के अंदर, आपको लगता है कि ये एक बड़ा चैलेंज भी था आपके लिए?
नहीं, अब हट ही गया, शांति भी है, पाँच साल हो गए, अच्छा चल रहा है।
जी, आ, इस चुनाव में आपको आपको हमने कई चुनावों में देखा, लेकिन अमित भाई, अमित शाह, लेकिन इस बार आपको आपके जो चाहने वाले हैं, आपको जो पसंद करते हैं, वो अमित काका के रूप में भी जानने लग गए। तो क्या कहना चाहते हैं आप? ये मैं रैलियों में भी देख रहा था आज।
नहीं, अच्छा, अच्छा लगता है युवा बच्चे इस तरह से पुकारते हैं तो अच्छा।
जी अमित शाह जी, फाइनल नंबर आपका क्या है?
हम 400 पार करेंगे।
और बीजेपी का नंबर क्या होगा?
बीजेपी का नंबर अभी सातवें चरण के बाद ही असेसमेंट आ पाएगा, परंतु हम निश्चित रूप से 400 पार कर रहे हैं।
अमित शाह जी, आपने हमें अपना वक्त दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और उम्मीद करते हैं कि लोकतंत्र के इस महापर्व में आपको कामयाबी मिले।